देखिए, अब हम जब पढ़ेंगे, हमने केमिकल प्रॉपर्टीज का इनिशिएटिव ले लिया है, यानी कि ऑक्सीडेशन स्टेट। कुछ ऐसी ऑक्सीडेशन स्टेट पढ़ी जो इनमें से कौन सा element plus five oxidation state show नहीं करेगा, बिस्मथ नहीं करेगा, ठीक है, और बाकी सब करते हैं। ये ध्यान रखना, नाइट्रोजन ऑल्सो, ऊपर से नाइट्रोजन एक तीन सारी सारी किसके साथ ये ऑक्सीजन वाला ध्यान रखना, क्योंकि पाई बॉन्डिंग वो अच्छे से करता है, बाकी सब नहीं कर पाते, साइज का डिफरेंस आ जाता है। इसी की प्रोसेसिंग में अब हम पढ़ेंगे रिएक्शन विद हाइड्रोजन, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, एंड रिएक्शन विद हेलोजन। पहले रिएक्शन विद हेलोजन उठा लेते हैं क्योंकि ये सिर्फ दो मिनट में हो जाएगा, और फिर कल हम इसके जितने भी कंपाउंड्स हैं वो खत्म कर देंगे नाइट्रोजन फैमिली के, तो ये हमारी कल खत्म हो जाएगी नाइट्रोजन फैमिली। थोड़ा सा पढ़ के आइएगा। तो यह है रिएक्शन विद हेलोजन्स। हेलोजन कौन होते हैं? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। इनकी ग्रुप ऑक्सीडेशन स्टेट हेलोजन के साथ कौन कौन सी होंगी? देखो हेलोजन इनसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, तो मुझे ये बताओ कौन कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट होंगी, माइनस वाली के प्लस वाली? नहीं, प्लस वाली, क्योंकि फॉस्फोरस से क्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है अगर बात करें, ब्रोमीन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ठीक है। नाइट्रोजन, जो नाइट्रोजन है सिर्फ उसको हटा दिया जाए तो पूरे ग्रुप की बात कर रहे हैं भाई, यानी कि हम पूरे फिफ्टींथ ग्रुप एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं। सिर्फ नाइट्रोजन हटा दो, इन सबको देखा जाए तो ये अपनी कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में कंपाउंड बनाएँगे हेलो हेलोजन्स के साथ, fluorine, chlorine, bromine, iodine plus, और प्लस में इनके पास दो ही ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, तीन और पांच, माइनस थ्री तो होती नहीं, एक दो तीन चार पांच वाली सिर्फ नाइट्रोजन ऑक्सीजन के साथ करता है और किसी के साथ नहीं करता। और ये एक भी बात इसमें रटने वाली तो है ही नहीं, क्योंकि हर एक का रीजन बता रही हूँ साथ साथ, ठीक है। तो प्लीज क्रैम करोगे तो गड़बड़ हो जाएगी, अब तो मत करो क्रैम। इनकी बात करते हैं। अब तुम्हें ये पता चल गया इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या क्या है, तीन और पांच। तो अगर हम फॉस्फोरस की बात करें तो ये प्लस थ्री में इस तरह का कंपाउंड बनाएगा और फाइव में ऐसा बनाएगा, चाहे इसके पास फ्लोरीन हो, चाहे इसके पास ब्रोमीन हो या आयोडीन हो, इस तरीके से। बस इतना ध्यान रखो, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं पी एक्स थ्री और पी एक्स फाइव, कोई भी हो सकता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। तो हम दो तरह के हेलाइड्स पढ़ते हैं, इसको बोलेंगे ट्राई हेलाइड्स, इसको भी पी की जगह पर ई मान लेते हैं। ई का मतलब यहाँ क्या है, fifteenth group element, nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony और बिस्मथ। और यहाँ पर ई मान लो, ये क्या कौन है, पेंटाहेलाइड्स।
बिस्मथ नहीं होगा यहाँ पे क्योंकि बिस्मथ प्लस फाइव स्टेट में कंपाउंड नहीं बनाता। बी सी एल थ्री होता है बी सी एल फाइव या बी आई फाइव नहीं होता। बता सकते हो क्यों? क्योंकि बिस्मथ पेंटाहेलाइड्स नहीं बनाता due to inert pair effect. ये दो बातें हो गई। अब मुझे ये बता दो कि आ, एक क्वेश्चन है कि इन दोनों में से इस पे कितना चार्ज होता है थ्री, इस पे कितना होता है फाइव। फॉस्फोरस एक एनायन से जुड़ा हुआ है। एक मिनट, देखो ये एक एटम है, ये एनायन को खींच रहा है, इस पे थ्री पॉजिटिव चार्ज है, इस पे कौन ज्यादा खींच रहा होगा? एनायन को, साइड वाले एनायन को अपनी तरफ अट्रैक्शन किस किसमें ज्यादा होगा? इस वाले में। जो ये ये बीच वाला है इस पे फाइव प्लस चार्ज है, मीन्स इस पे प्रोटॉन ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन मतलब ज्यादा निकले हुए हैं, तो वो छोटा होगा साइज में, एनायन को अपनी तरफ खींच लेगा। इस चीज को दीपांशु कहते हैं पोलराइजिंग पावर। एक कैटायन की क्या होती है? पोलराइजिंग पावर होती है, तो एनायन को अपनी तरफ खींच लेता है, तो ये ज्यादा ओवरलैपिंग हो गई, अच्छी ओवरलैपिंग, तो इसमें कैसा कैरेक्टर आ गया? कोवलेंट कैरेक्टर। एक क्वेश्चन आता है कि PCl3 और PCl5 में से कौन ज्यादा कोवलेंट है, बताइए इन दोनों में से कौन ज्यादा कोवलेंट है? ये कोवलेंट है। तो यहाँ रीजन क्या लिख के आओगे? जो मैंने नोट्स दिए उसे खोलो प्लीज एक बार, खोलोगे तो तुम्हें आंसर मिलेंगे। नोट्स में मैंने एक शब्द लिखा हुआ है कि ये क्वेश्चन भी डाल रखा है कि ये ज्यादा कोवलेंट है क्यों है, आपको जो नोट्स दिए थे ना उसमें मिलेंगे। तो फॉस्फोरस की ऑक्सीडेशन स्टेट फाइव है, इसमें थ्री है। जितनी ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट होती है उतनी ज्यादा क्या होती है, पोलराइजिंग पावर होती है। और ये किसके अकॉर्डिंग है? अकॉर्डिंग टू फजान रूल। तो ये इसमें आयनिक होते हुए इनमें क्या होगा, कोवलेंट कैरेक्टर। तो एक तो ये बात हो गई बस, और इसमें से कुछ नहीं आने वाला। ये क्वेश्चन आ गया, ये नहीं होता तो इसमें वही लिख देना inert pair effect, B I C L five नहीं होता, इनर्ट पेयर इफेक्ट। बस इस तरह के क्वेश्चंस आएँगे, उन्हें कर लेना। कोई कहे कि पी आई फाइव अनस्टेबल है, क्यों? क्योंकि फॉस्फोरस पाँच बड़े साइज के आयोडीन को नहीं संभाल सकता। It can not hold five large size iodide ions इसके आसपास, आयंस नहीं एटम्स। इसके अलावा हम करेंगे, करेंगे रिएक्शन विद हाइड्रोजन, ये भी पाँच मिनट में हो जाएगा, इसको सुन के ही जाना। फिर इस चैप्टर में सिर्फ फिफ्टींथ ग्रुप में क्या बचेंगे, कंपाउंड्स, छोटे छोटे से हैं क्योंकि अब तो पूरा डिटेल तो बताना नहीं है, सिर्फ फटाफट पढ़ेंगे कि ये ये होता है, ये ये होता है। तो कल ज़रूर आइएगा क्योंकि कल हम कंपाउंड्स पढ़ेंगे। इसमें अरेंज करने वाला टॉपिक तो है ही नहीं, और जो है आज हम डिस्कस कर ही रहे हैं, कल कुछ अरेंज करने वाला नहीं है। अरेंज करने वाला सबसे ज़्यादा आता है सेवनटीन्थ ग्रुप एलिमेंट्स में से। तो रिएक्शन विद हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के सामने ये कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट शो करेंगे? Phosphorus, nitrogen, minus three oxidation state show करेंगे। कुछ भी नहीं तुम आंसर दे पाते हो। हाइड्रोजन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है और नाइट्रोजन फॉस्फोरस ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो ये हाइड्रोजन के सामने अपनी माइनस शो करेंगे। माइनस तो एक ही होती है, माइनस थ्री, तो ये क्या बनाएगा? N S three, P H three, समझते हो? इस पे माइनस थ्री और ये हाइड्रोजन। उसके अलावा हमारे पास और भी एलिमेंट्स हैं इस ग्रुप में, एन, पी, आर्सेनिक, एंटीमनी और बिस्मथ। यहाँ पर क्या आते हैं? हाइड्रोजन लगा दो। तीन क्यों आ रहे हैं मैंने अभी बता दिया आपको। अब मुझे बस ये बता दीजिए इन्हें क्या कहेंगे? हाइड्राइड्स। जब कोई चीज हाइड्रोजन से जुड़ती है तो उसे क्या कहते हैं? हाइड्राइड बोलते हैं। इनमें सब में ये कोवेलेंट होंगे क्योंकि ओवरलैपिंग होती है, तो ये कौन से हाइड्राइड की कैटेगरी में आएँगे? कोवेलेंट हाइड्राइड। अगला आप मुझे ये बताएँगे कि इनकी जो शेप होगी, नाइट्रोजन कौन से ग्रुप का मेंबर है? फिफ्टीन, तीन बॉन्ड बन रहे हैं, एक लोन पेयर आ रहा है, तो चार की शेप बनेगी। चार की शेप में ऐसे एक लोन पेयर, कहीं पे भी एक लोन पेयर रख लो, कहीं पे भी, एक ही बात है, इनको कैसे भी घुमा लो। तो आपको एक तो इन हाइड्राइड्स की क्या आनी चाहिए? स्ट्रक्चर। तो इनकी स्ट्रक्चर क्या है? ज्योमेट्री क्या है? टेट्राहेड्रल, ये ज्योमेट्री है। और इसकी शेप क्या है? ये पिरामिड बन गया ना, इसे पिरामिडल शेप कहेंगे। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या है इन सब की। sp3 hybridization है इन सभी की। तो यहाँ हमारी बात क्या हो गई अभी कि इनकी हाइब्रिडाइजेशन क्या थी। अब उसके बाद हम करेंगे, शेप हो गई, bond angle. Bond angle important है, जरा ध्यान से सुनिएगा। जो नॉर्मल जो टेट्राहेड्रल का जो बॉन्ड एंगल होता है वो 109 होता है, पता ही होगा इतना आपको, साढ़े नौ होता है। कुछ मिनट्स विनट्स का भी हिसाब होता है, पर लेकिन मैं इसको डिग्री में ही करवाती हूँ, पॉइंट्स में, क्योंकि मेरे को खुद ही याद नहीं रहते मिनट्स। पता है मिनट्स क्या होता है? मैथ्स में पढ़ते होगे आप, इलेवेंथ में आता था वो डिग्री और मिनट्स, क्लॉक से कंपेयर करते हैं हम एंगल को, पता है कुछ?
ये बताइए कि नॉर्मल टेट्राहेड्रल का एंगल कितना होता है? तो ये वाला जो एंगल है ना, ये यहाँ पे लोन पेयर और बॉन्ड पेयर में क्या हो गई थी? रिपल्शन। एंगल तो दो बॉन्ड के बीच को कहते हैं, तो ये जो एंगल है वो कम हो जाता है 107.5, तो due to lone pair bond pair repulsion. ये ये इसने इसको इधर धक्का दिया, इसने इसको धक्का दिया, इन्हें आपस में एक दूसरे को धक्का दिया, बॉन्ड एंगल क्या हो गया? कम हो गया। तो एक तो ये आपको पता होना चाहिए बॉन्ड एंगल कम क्यों होता है। दूसरा आपको एक बात और बता दूं, ये नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है। फिर अगला बंदा कौन है? फॉस्फोरस। देखो ऊपर जो नाइट्रोजन है वो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींच लेगा, खींचेगा ना तो सेंट्रल एटम की तरफ है इलेक्ट्रॉन, सबसे नीचे हाइड्रोजन की तरफ है इलेक्ट्रॉन। ऊपर जा रहे इलेक्ट्रोनेगेटिव बढ़ रहे हैं, थोड़ा सेंटर में आ गए, ये थोड़ा और सेंटर सी में फॉस्फोरस की तरफ जा रहे हैं अब, और अगले में बिल्कुल नाइट्रोजन। कहाँ पे ऐसी सिचुएशन है कि बॉन्ड पेयर सेंट्रल एटम के ऊपर अटके हुए हैं, बिल्कुल इतने ज्यादा क्लोज है सेंट्रल एटम से कि यहाँ पे ना ये इसको धक्का देगा, अब ये इसको देगा, ये नोट्स में हैगा, ये एक दूसरे को धक्का दे रहे हैं, तो ये बॉन्ड एंगल खुल गया। जितना हम सोचते हैं ये उससे ज्यादा होता है। ये कितने डिग्री का होता है? 107। ये थोड़ा सा इसमें रिपल्शन अभी ये दूर दूर है, जो हाइड्रोजन है ये इसकी तरफ इलेक्ट्रॉन है, सेंटर से दूर है, तो इनके अंदर इतनी रिपल्शन नहीं हुई, ठीक है, कमी थी इनमें रिपल्शन। मान लो कि एंगल 96 का है, मुझे नंबर नहीं याद, कुछ भी मान रही हूँ, तो ये एंगल जैसे ये उस तरफ जा रहे हैं तो ये बॉन्ड आपस में ऐसे दूर भाग रहे हैं, तो बॉन्ड एंगल थोड़ा खुल गया, 98 हो गया, फिर 100 हो गया, और जैसे ही इस तक गए तो 107 हो गया। तो आप मुझे ये क्वेश्चन ये आएगा कि इनमें बताओ किसका बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा है। एक क्वेश्चन या तो अरेंज करना आ जाएगा, एक और ले लेते हैं, arrange in increasing order of bond angle, बताइए, या एक चूज कर देंगे, which out of this which has highest bond angle, तो एक पे टिक करना है, चार या पांच ऑप्शन आएंगे, कर दो भाई, कर दो जल्दी। ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है, ये किसने किया है? ये डिक्रीजिंग ऑर्डर है। अगर आपसे इंक्रीजिंग कहें तो ऐसे लिख के आना इंक्रीजिंग ऑर्डर।
ठीक है, ये आंसर तुम्हारा बिल्कुल ठीक है कि ये इसका ज्यादा है, पर लेकिन इसे डिक्रीजिंग कहते हैं। This is decreasing order and this is increasing order, right. हाँ, क्योंकि कब सब बच्चे ये सोचते हैं कि भाई चार तो तीन से बड़ा है, पर लेकिन चार यहाँ पे भी बड़ा है, इसे इंक्रीजिंग इसे डिक्रीजिंग कहते हैं। आंसर बेशक ठीक हो, ये गलती आपसे नहीं होनी चाहिए। अगर तुम गलती करते हो ना, अभी भी करते हो, तो तुम कुछ भी मत लिख के आना, ऐसे एरो वैरो बना के आना, कुछ भी लिख के इंक्रीजिंग लिख रही हूँ जी मैं, इस तरफ इस तरफ मैं इंक्रीजिंग लिख रही हूँ, इस तरीके से करो, तुमसे नहीं होता तो, या गलती होती है तो बेस्ट बता रही हूँ। अब जी हम करेंगे आ, हाँ जी, इसके बाद हमें ये, अब तो बहुत छोटी छोटी चीज आ गई। नाना पाटेकर आज सब्जी बेचेगा। सबसे पहले तो ये बताओ बॉन्ड एंगल का ऑर्डर किस तरफ बढ़ रहा है? इंक्रीज ऊपर की तरफ हो रहा है, ठीक है, इस तरफ इंक्रीज। इनमें से कौन अच्छा वो है जो हाइड्रोजन जल्दी छोड़ देगा? किसका बॉन्ड, बॉन्ड लेंथ, किसकी बॉन्ड लेंथ है? बॉन्ड लेंथ ये बताओ, इन दोनों में से बॉन्ड लेंथ किसकी बड़ी है? इसकी, बिस्मथ की बड़ी है। तो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी किसकी ज्यादा होगी ऊपर की तरफ? तो रिड्यूसिंग एजेंट वो होते हैं जो हाइड्रोजन छोड़ता है। कौन अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है? ये, तो रिड्यूसिंग एजेंट और ये बॉन्ड एंगल, तो नीचे की तरफ रिड्यूसिंग कैरेक्टर क्या हो रहा है? इंक्रीज। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे? Due to low bond dissociation enthalpy of B I H bond, ठीक है, due to low bond NCERT में पहले नहीं दूसरे पन्ने पे क्वेश्चन लिखा हुआ है, ऊपर से नीचे हाइड फिफ्टींथ ग्रुप एलिमेंट्स के हाइड्राइड्स की रिड्यूसिंग कैरेक्टर बढ़ता है, बता दिया क्यों बढ़ता है। नंबर नेक्स्ट, यहाँ पर ऊपर से नीचे मॉलिक्यूल का भी साइज बढ़ रहा है। अमोनिया इतना होता है, अगला बंदा इतना है, अगला उससे इतना बड़ा, फिर और, और फिर बहुत बड़ा। तो अगर एक बॉक्स में छोटी चीजें रखूं, एक बॉक्स में मोटी चीज, हाय हाय, सेम बॉक्स में मोटी चीज रखूं, किसके अंदर फोर्स ज्यादा होंगे? सेम बॉक्स सेम पार्टिकल्स। तो वैन डर वाल्स फोर्स बढ़ने की वजह से बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट बढ़ते हैं। क्या करते हैं? बढ़ते हैं। बॉइलिंग पॉइंट की बात करेंगे अभी, बॉइलिंग पॉइंट इस तरफ बढ़ते हैं। कूल। तो आप ये बताइए कि किसका सबसे ज्यादा होगा? B I H three. But हम एक बात भूल रहे हैं, अमोनिया में तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी हो जाती है चार चार, तो अमोनिया का सबसे टॉप पे चला जाएगा सिर्फ और सिर्फ ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग। तो हमारा जो ऑर्डर होगा इंक्रीजिंग, नाना पाटेकर आज सब्जी बिचेगा, तो अमोनिया सबसे आगे नहीं भाग गया। तो ये बताओ यहाँ तक ऑर्डर किस वजह से था? Due to van der Waals force, Waals force. और यहाँ पे हाई क्यों है? ड्यू टू हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब मुझे बताइए, ये तो पेपर का ही क्वेश्चन है, मैं पूछ के आई नहीं रही आपसे। ये आपको पूछा था कि इनमें से किसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे लो है, लो। अच्छा एक बात बताऊं मजे की, एक बात सबसे अच्छी बताऊं तुम्हें, अगर सुन रहे हो तो थोड़ा सा फोकस करके। अगर एक ऐसा बच्चा हो जो जल्दबाजी में और भूल गया, उसको पढ़ा था पर भूल गया थोड़े दिनों बाद, बिल्कुल भूल गया, हाइड्रोजन बॉन्डिंग याद ही नहीं आई या कुछ भी याद नहीं आया वैन डर वाल्स फोर्स, वो या तो वो इसको करेगा टिक, अगर वो वैन डर वाल्स फोर्स वाली बात नहीं जानता उसे लगेगा सबसे कम तो इसका है भाई, तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। वैन डर वाल्स फोर्स की वजह से इसका ज्यादा होता है। मान लो उसको वैन डर वाल्स फोर्स वाली बात याद रहेगी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाली नहीं रही, तो वो सिर्फ इसको टिक करेगा। तुम्हें लगता है किसी भी ऑप्शन में किसी बच्चे को जल्दबाजी में ये याद रहेगा कि इसका सबसे कम है? या तो वो एक्सट्रीम राइट को या एक्सट्रीम लेफ्ट को टिक करते हैं मोस्टली, हमेशा, आप नहीं मैं भी, या तो एक्सट्रीम राइट या एक्सट्रीम लेफ्ट। लो बताना हो तो इन दोनों में से ही कोई उठता है एक, कभी हम इसके बारे में सोचते ही नहीं, पर यहाँ केस ही अलग है। ये क्वेश्चन आया हुआ है और ये क्वेश्चन ऐसे नहीं आता कि अरेंज करो, नो, क्वेश्चन ऐसा आता है फिफ्टींथ ग्रुप हाइड्राइड में सबसे ज्यादा बॉन्ड एंगल किसका है, सबसे ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट कौन है। आपने देखा होगा ये क्वेश्चन, सबसे ज्यादा, हम्म, क्या पूछा था अभी मैंने, क्या पूछा था अभी मैंने इससे पहले, बॉइलिंग पॉइंट। ये पूछा जाएगा कि किसका बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा है फिफ्टीन ग्रुप के हाइड्राइड। अब बताओ हाइड्राइड ही नहीं पता है, एन एच थ्री तो होता है, तो बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा किसका होता है, एन एच थ्री का होता है। ये किसने लिखा है B I H three?
The bond length लगी।
Bond angle, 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 ठीक है, एंजल तो नहीं लिखा, एंगल पता नहीं क्या स्पेलिंग है। रिड्यूसिंग एजेंट कौन अच्छा है, B I H three. Boiling point किसका सबसे, अगर पूछूं लो किसका है तो पी एच थ्री, और यहाँ लिखा होता हाई बता दो तो, तो हाई बता दो तो B I H three. Very nice, N H three. I think इतना ही बस बहुत है। एक टॉपिक और एसिड बेसिक कैरेक्टर, इन सबको लुईस बेस कहते हैं because इन पे क्या होते हैं, लोन पेयर्स। बहुत भली बात है तुम जानते हो कि लोन पेयर वाली चीजें electron rich and Lewis base कहलाती हैं, तो इन सब पे ही है।
नाना पाटेकर रह गया। एक बार ना मैं तुम्हें बच्चों की तरह सोच के बताती हूँ, इवन मैं अगर होती जो इतनी बार इतनी बार ना पढ़ाया होता तो मैं क्या कहती इसका आंसर। पता है मैं क्या सोचती? ध्यान से सुनना, मैं तुम्हारे थिंकिंग के बेसिस पे क्वेश्चन का आंसर देती हूँ। तुम सोचते जी नहीं, ऊपर की तरफ तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है भाई, जो इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा क्या वो अपना लोन पेयर किसी को देगा? मैं तुम्हारी तरफ से बता रही हूँ, अब तुम सोच रहे होगे ये तो इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये अपने इलेक्ट्रॉन तो किसी को देगा ही नहीं, तो ये नहीं हुआ। सबसे अच्छा बेस, बेस वो होते हैं जो लोन पेयर किसी को आसानी से दे दे। तो तुम सोचोगे ऊपर से नीचे बेसिक कैरेक्टर इंक्रीज। बताना एक पल तो तुम्हारे माइंड में यही नहीं आया होगा इनिशियली, बिना कुछ आजू बाजू का पढ़े, सही बताना। ऑफ कोर्स, क्योंकि मेरे को भी यही आया था जब मैंने फर्स्ट टाइम पढ़ाना शुरू किया था, very very first time in 2013, तब भी मुझे ये लगा था, मैं बिना पढ़े सोच रही थी इसका आंसर, पर लेकिन गलत जवाब, क्योंकि देखो जो नाइट्रोजन है वो साइज में कैसा है, स्मॉल है, तो इसके लोन पर देखो ये रे बिस्मिथ साइज में कैसा है, बहुत very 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 large in size, छह है इसमें। और ये देखो दो lone pair, sorry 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 one lone pair, दो इलेक्ट्रॉन छोटी सी जगह में है। एक बात बताना चलो, अ, अ, ये बताओ कि एक कितनी सी थाली है, थाली समझते हो, प्लेट, और एक बहुत बड़ी थाली है, इसमें दो गुलाब जामुन है, इसमें भी दो गुलाब जामुन है। विद रिस्पेक्ट टू थाली गुलाब जामुन ज्यादा कहाँ है? वेरी नाइस, उस थाली के अकॉर्डिंग गुलाब जामुन ज्यादा इसी में तो है, बड़ी थाली के सामने तो वो गुलाब जामुन कुछ है ही नहीं, उसके लिए तो फिर उससे ज्यादा गुलाब जामुन होने चाहिए। तो वही बात आ गई, तो ज्यादा बड़े वॉल्यूम में मैटर कम है और यहाँ कम वॉल्यूम में मैटर कंपेयर करें तो इसकी तुलना में फिर वो ज्यादा ही माना जाएगा, कंसेंट्रेशन कह दो इसको। तो यहाँ पर इसे बोलते हैं इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होता है? चार्ज अपॉन में रेडियस, सुना है कभी? इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मा, मास अपॉन में वॉल्यूम, भाई डेंसिटी मास अपॉन में वॉल्यूम। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी किसे कहेंगे भाई? मास मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी कि चार्ज अपॉन में रेडियस। तो भाई तुम एक देख ही लो, वही इलेक्ट्रॉन छोटे रेडियस में है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या है? हाई है। और वही इले-, दो इलेक्ट्रॉन बड़े रेडियस में है तो मतलब उनकी वॉल-, बड़े वॉल्यूम में दो छोटे से इलेक्ट्रॉन बैठे हैं। तो बताओ इलेक्ट्रॉन के होने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा कहाँ है? Electron density is high where?
जल्दी बताओ, बहुत टाइम ले लिया आज मैंने तुम्हारा, इंपॉर्टेंट है ये, मैं वरना इतना टाइम नहीं लेती। बोलो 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 फटाफट। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई कहाँ है, अमोनिया में, नाइट्रोजन पे है कि बिस्मथ पे है? नाइट्रोजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है भाई। अब बेस उसे कहते हैं, आंसर तुमने खुद ही दे दिया, बेस वो होता है जिस पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई हो। तो यस, इस पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई है, बस ये गुड बेस है। तो हमारा जो बेसिक कैरेक्टर होता है, I think कि तुम्हें अब तो आना चाहिए ये, अ, ये जो मैंने अभी सिखाया है। एक तो ये रीजन था इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का, दूसरा ऐसे भी कह सकते हो इसके इलेक्ट्रॉन बिस्मथ से चिपके हुए थे, अभी पढ़ा था, पर वो अलग चीज हो जाएगी, उसको मत देखना। ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी वाला तरीका सही है। दूसरा, तुम्हें इतना याद है कि बेस उससे भी कहते हैं जो एच प्लस लेने के बाद ज्यादा देर तक टिका रह सके। मैं हमेशा दो एस्पेक्ट से पढ़ाती हूँ, तो बताओ बेस किसे अच्छा कहते हैं? जो एक जो एच प्लस लिया है उसके साथ क्या रहे, स्थिर रहे, स्टेबल। आप ये बताइए इनमें से किसकी स्टेबल बॉन्ड लेंथ है? एन जो नया एन एच बॉन्ड है कि बी आई एच बॉन्ड, किसकी स्टेबल बॉन्ड लेंथ है? एक ले लिया इन लोगों ने, सभी सोच के बताएँगे कौन सा बॉन्ड मजबूत बना है, एन एच बॉन्ड के बी आई एच बॉन्ड मजबूत होगा। सब भेड़ चाल में मत चलो, अपना दिमाग लगा के आंसर दिया करो। और बाकी बच्चे भी बचे हुए अपना आंसर दें सोच समझ के, इन दोनों में से कौन सा बॉन्ड स्ट्रॉन्ग है? एन एच बॉन्ड स्ट्रॉन्ग है क्योंकि दोनों छोटे छोटे एटम है, ये बॉन्ड टाइट होगा, बहुत मजबूत होगा। बी आई इतना बड़ा है, एच इतना छोटा सा है, बॉन्ड लेंथ ज्यादा है तो जल्दी टूट जाएगा। पहली बात तो बिस्मथ का अपने हाइड्रोजन के साथ ही बॉन्ड मजबूत नहीं थे, वो एक नए हाइड्रोजन को तो क्या ही स्टेबल रखेगा। तो इसका जो ये, ये चीज है अनस्टेबल है, और ये चीज थोड़ी बहुत स्टेबल है। अमोनियम क्लोराइड सर के पास पड़ा है तो मैं कई बार दिखा चुकी हूँ, बहुत बहुत बार, बार बार उठा लेती थी वो एक ही डब्बा। तो अमोनियम इज स्टेबल, तो जो चीज स्टेबल है इसका मतलब वो बनना चाहेगी, तो इसीलिए इसी ये कॉन्जुगेट एसिड है, ये इसका बेस है, ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग बेस है, लुईस बेस। समझते हो मैं क्या कह रही हूँ? दो तरीके से बता दिया इलेक्ट्रो। अच्छा एक बात बताओ, बी आई एस थ्री जल्दी से एच प्लस पकड़ेगा या N H three? N H three पकड़ेगा क्योंकि उसमें डोनेट करने की क्षमता ज्यादा है। एन एच थ्री आसानी से डोनेट करेगा, इसीलिए तो डोनेट जल्दी कर रहा है क्योंकि वो स्टेबल हो रहा है बनने के बाद। तो ये था आपका टॉपिक आज का। अ, यहाँ तक हमारी सारा जितना इम्पोर्टेंट था वो आज मैं सिर्फ वो किया है, एक शब्द नहीं है ऐसा जो पेपर में ना आया हो वो डिस्कस किया हो। जो था ना छुटर बुटर का वो सारा मैंने बोला ही नहीं। देख रहे हो मैं जो बताया आज मैंने सिर्फ वो कराया जो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से आता है, एक शब्द ऊपर नीचे नहीं था। दूसरी चीज, कल जो हम पढ़ेंगे वो भी सिर्फ उतना ही होगा जितना पेपर।
ओके मयंक, मुझे इसकी रिकॉर्डिंग वैसे भी दो और वैसे भी दो, अपलोड करनी है।